Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP Star learning platform guys. कैसे हो आप सब? Hoping that you are taking care of yourself and your family. Guys, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का जेईई मेन का पेपर हो चुका है और कुछ स्टूडेंट्स का जेईई मेन का पेपर अभी बचा हुआ है। यानी जिन भी स्टूडेंट्स का पेपर अच्छा हो चुका है, so they must be looking forward for JEE advance 2020। Obviously सभी लोग चाह रहे हैं कि अब JEE advanced में वो बहुत अच्छा परफॉर्म करें, क्योंकि उनका जो ड्रीम डेस्टिनेशन है यानी आईआईटीज़ में अच्छी रैंक लाना जो उनका ड्रीम है, उसके लिए तो भाई एडवांस में ही हमें फोड़ना होगा, बहुत अच्छा परफॉर्म करना होगा। अब देखो, जैसे कि आप सभी जानते हो कि यार JEE advanced की तैयारी लंबे समय से होती है। कुछ स्टूडेंट्स नाइन टेंथ से शुरू कर देते हैं, लेकिन मेजॉरिटी स्टूडेंट क्लास इलेवन से स्टार्ट करते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ड्रॉप ड्रॉपर्स भी होते हैं, तो लंबी तैयारी लगती है। यानी पहली चीज़ तो सभी को क्लियर है कि भाई सडनली अभी 20 दिन की तैयारी में ही JEE advanced तो क्लियर नहीं हो पाएगा। कोई रेयर सर्कमस्टांस की बात अलग है, लेकिन इन जनरल ऐसा नहीं हो पाएगा। यानी जो स्टूडेंट्स अच्छे से तैयारी कर चुके हैं, ऑलरेडी एडवांस का बढ़िया कर चुके हैं, अब ये जो 20 दिन हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली बचे हुए हैं, इन 20 डेज में हमें क्या करना चाहिए, आज मैं आप सभी के साथ डिटेल में यही शेयर करने वाला हूं। ओके गाइस, तो मेक श्योर इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें, पसंद आए तो लाइक जरूर करें, एंड आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो guys do it right now. Okay guys, तो चलिए मैं एक एक करके आपको सारी इंपॉर्टेंट बातें बताता हूं। सबसे पहले मेंस वर्सेस एडवांस। यार देखो, वैसे तो आप सभी को क्लैरिटी होगी, लेकिन मेंस और एडवांस के सिलेबस में सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है, सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है, एंड टाइप ऑफ क्वेश्चंस में तो होता ही होता है, लेकिन सिलेबस का डिफरेंस भी अपने को पता होना चाहिए। जैसे मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूं, जैसे कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की अगर मैं आप सभी को बात बताऊं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आर एस एंड ई जेड जो नॉमेनक्लेचर होता है ये JEE advanced में नहीं है, है ना। आर एस से हमारा जेईई मेन में क्वेश्चन आते ही रहते हैं, लेकिन एडवांस में आर एस ई जेड नहीं है। अगली इंपॉर्टेंट बात, JEE advanced में कोई भी अननेसेसरी बायोमोलिक्यूल्स का रैंडम सा टेस्ट नहीं आता, जैसे कि जेईई मेन में तो आ जाता है, बहुत सारे पीओसी वाले ऐसे टेस्ट आते हैं। यानी JEE advanced में सबसे खास बात क्या करते हैं यार, वो जो सिलेबस है ना, सिलेबस के अंदर ही बिल्कुल प्रॉपरली स्टिक रहते हैं। जो सिलेबस डिफाइन किया, जो रिएक्शंस डिफाइन की, उन्हीं से पूछेंगे, लेकिन बहुत ही गहराई में पूछेंगे। यानी बहुत स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि JEE advanced मतलब आउट ऑफ सिलेबस, यार ये बहुत बड़ा मिथ है, ऐसा नहीं है। इनफैक्ट बहुत सारे टीचर्स को भी ये लगता है, बट यार समझ रहे हो ना आप, एक बार पेपर देखो तो सही, you will see कि पेपर जो होता है वो परफेक्टली जो सिलेबस का दायरा होता है उसमें वो पूछते हैं। ठीक है, मैं 97% तो बोल सकता हूँ, 3% की बात अलग होती है, ठीक है ना। Focus on that 97%, okay everyone. और मेंस और एडवांस के सिलेबस का डिफरेंशिएट करना आपको आना चाहिए। इससे रिलेटेड atp star पे वीडियो ऑलरेडी बन रखे हैं, आप चेक भी कर सकते हो, JEE main versus JEE advance syllabus का एनालिसिस ऑलरेडी ये वीडियोस atp star पे अवेलेबल हैं। ओके गाइस, तो उसको आप जरूर देख लीजिएगा। पहली बात तो ये। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, यस भाई देखो ये क्या होता है, JEE advanced आप सभी जानते हो बिल्कुल एक तरह से मैराथन होता है, यानी दो पेपर्स हमारे पास होते हैं, सुबह भी देना होता है, इवनिंग में भी देना होता है, तो उसके लिए अपना स्टेमिना अच्छा होना चाहिए, हमारी आदत होनी चाहिए। यानी I will recommend कम से कम आपको तीन से चार बार, तीन से चार बार जो बीस दिन है उस दौरान एटलीस्ट दो तो मान लो आप, दो टेस्ट तो आपको देने ही चाहिए, जो बिल्कुल समझ रहे हो ना, सुबह भी एक पेपर होगा, पेपर वन होगा, और बाद में भी पेपर टू होगा, यानी दोनों पेपर्स आपके होंगे। इस तरीके से आपको JEE advanced देना आना चाहिए, ठीक है ना, मतलब आपको देना है, ठीक है, उससे आपका स्टेमिना इंक्रीज होगा। और जब फिर जब आप JEE advanced दोगे तो आपको कुछ नया नहीं लगेगा। यानी JEE advanced से पहले ये काम आप जरूर करें, इससे गारंटेड बहुत बेनिफिट होगा। नहीं तो पता है ये काफी ब्रेन ड्रेनिंग होता है। आप में से कई स्टूडेंट्स ने पहले टेस्ट दिया होगा, लेकिन जनरली स्टूडेंट्स क्या करते हैं, दो टेस्ट नहीं देते, JEE advanced का एक ही टेस्ट देते हैं, तो वो गलती मत करना। अब लास्ट वक्त है, अब कम से कम ऐसा आपको जरूर करना है, ठीक है। अगली चीज PYQ and selected questions. देखो यार, अब इस समय पे सबसे अच्छा जो सोर्स होता है क्वेश्चन सॉल्विंग का, प्रैक्टिस करने का, वो क्या होता है, अगेन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं। अब आप में से काफी स्टूडेंट बोलेंगे सर वो तो सारे किए हुए हैं ना हमने। अरे क्या ठुल्लूपंती कर रहे हो, मैं जानता हूँ बहुत सारे अच्छे अच्छे जो क्वेश्चंस होते हैं, जो नाइन्टीज़ वाले क्वेश्चंस होते हैं, जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हमने छोड़े हुए होते हैं या बहुत सारे क्वेश्चन सोल्यूशन देख के हमने किए हुए होते हैं। भाई अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को ढंग से आप दोबारा से सेलेक्टिवली करोगे तो पीवाईक्यू सबसे अच्छी चीज होती है। अगली चीज selected questions from good books, समझ गया। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल अपनी ही किताब का दे देता हूं। जैसे मेरी किताब है master problems in organic chemistry, उसके अंदर जिसके पास भी वो बुक है उसके अंदर नियोफाइट लेवल नहीं, नियोफाइट होता है मेंस लेवल, मैस्ट्रो लेवल में आपको इंटीजर बेस्ड और ऑर्गेनिक के जो मिक्स्ड कंसेप्ट वाले क्वेश्चंस हैं वो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो पॉइंट is that इस तरीके से आपको selected questions from various books, selected questions, लेकिन वो सेलेक्टेड याद रखना रिलेवेंट होने चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने यहाँ पे बोला हुआ है, मिक्स्ड कंसेप्ट के होने चाहिए। जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत सारी रिएक्शंस पाँच पाँच आठ आठ दस दस रिएक्शंस मिक्स होके क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही लेजेंडरी, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो वो सेलेक्टेड क्वेश्चंस आप वेरियस मटेरियल से सेलेक्ट कर करके कर सकते हो, लेकिन मेक श्योर वो मिक्स्ड कंसेप्ट वाले हों और रिलेवेंट हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है रिलेवेंट जरूर होना चाहिए। ओके गाइज, बाकी वैसे मैंने आपको एक चीज के बारे में ऑलरेडी बता दिया है गाइज, ATP STAR का रैपिड क्रैश कोर्स, जिसको भी नहीं पता है, शॉर्ट में उसको आरसीसी बोलते हैं, ये स्टार्ट हो रहा है सात तारीख को। सात तारीख से क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है और इस क्रैश कोर्स में काफी कुछ होने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट ऐसे ऑर्गेनाइज्ड कोर्स की तलाश में है, तलाश में है जो लास्ट में उनकी सारी प्रिपरेशन का देखरेख कर ले और उनकी रैंक बूस्ट कर दे, guys this crash course, that rapid crash course would be amazing, awesome for all of you. सभी स्टूडेंट जो भी इस तरह की रिक्वायरमेंट में रहते हैं, आपको मुझे इन्फॉर्मेशन देना है कि अगर आप इस तरह के कोर्स की रिक्वायरमेंट में हैं तो आप ज़रूर इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कोर्स के बारे में थोड़ा सा मैं आपको ज़रूर बता देता हूं, जो भी इंटरेस्टेड है वो इसको देख सकते हैं। बाकी स्ट्रेटेजी तो मैंने आपको बता ही दी है ऑलरेडी। गाइस इसके अंदर छः टेस्ट होने वाले, मतलब बेसिकली तीन टेस्ट होने वाले हैं। अगर हम बात करें तीन टेस्ट होने वाले, ठीक है। टेस्ट का लाइव डिस्कशन भी होगा, लाइव डिस्कशन एनालिसिस होगा। उसके अलावा कुछ स्पेशल स्टडी मटेरियल प्रैक्टिस करने के लिए आपको दिया जाएगा ताकि आपका फोकस रहे कि इस समय पे कौन-कौन से क्वेश्चन आपको करने चाहिए, वो स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा। उसके अलावा chapter wise analysis and strategy के वीडियोस आपको मिलेंगे, शेड्यूल्ड वीडियोस आपको मिलेंगे, ताकि आपको पता लग जाए कि यार किस-किस चैप्टर के किस-किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, है ना, और उनके क्वेश्चंस को अप्रोच किस तरीके से करना चाहिए। उस तरह के chapter wise analysis and strategy वाले वीडियोस आपको मिलने वाले हैं। ओके गाइज, और अगली चीज़, ये टेस्ट की डेट्स यहाँ पे दी हुई हैं, तीन टेस्ट हैं प्रॉपर गैप के साथ। लास्ट टेस्ट आपका होगा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर पे, ताकि उसके बाद परसों, मतलब उससे अगले दिन से अगले दिन, मतलब डे आफ्टर टुमारो आपका रियल JEE Advanced होगा। Okay guys, and next thing, इसका जो फीस स्ट्रक्चर है गाइज, जो पहले हंड्रेड स्टूडेंट्स, जो फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स इसमें एनरोल करते हैं, उनके लिए फीस स्ट्रक्चर हमने काफ़ी अफोर्डेबल रखा है, that is one triple nine including the taxes, including the GST. And उसके बाद जो फर्स्ट हंड्रेड के बाद स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए that will be two four nine nine. ठीक है गाइज, तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे आप सभी को देना था। एंड सेवन सितंबर से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, लेक्चर्स आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। और होपिंग that आपको ये कोर्स बहुत हेल्पफुल रहेगा जो भी स्टूडेंट्स इस तरह के कोर्स की तलाश में हैं। एंड because आप सभी जानते हो कि यार JEE Advanced जो है ये मतलब हमारे ड्रीम कॉलेज you know मिलने की एक तरह से आखिरी सीढ़ी है। एक बार अगर हमने उसमें बहुत अच्छा कर लिया तो बस मज़ा आ जाएगा, वो दिन बहुत अच्छा जाना चाहिए। उसके लिए आपका मोमेंटम बनना बहुत ज़रूरी है और उस मोमेंटम को गेन करने के लिए, मेंटेन करने के लिए आपका सही डायरेक्शन में ऑक्यूपाइड रहना बहुत ज़रूरी है। उनके लिए जो जो मैंने टिप्स आपको दिया इन सभी का ध्यान रखिए। एंड गाइज, आप अगर चाहें तो you can join RCC as well to give your preparation a right direction as well. Okay guys, so आप अच्छे से तैयारी कीजिए एंड uh, बस फोकस्ड रहिए, डिस्ट्रैक्टेड नहीं होना है। जैसे मैंने हमेशा बोला है, जो आपको बताया जाता है, यानी जो मैंने सारे पॉइंट्स बोले कि पॉइंट्स को, पॉइंट को गहराई में समझना और सारी बातों को प्रॉपरली अप्लाई करना। बस take care of yourself, take care of your family, take care of your health as well. Okay guys, love you all and bye bye.